Hello friends, happy cooking moments में आज हम बनाएँगे एक ट्रेंडिंग रेसिपी कीटो बर्गर। तो कीटो बर्गर में हम बंस नहीं यूज़ करेंगे, कवरिंग के लिए लीव्स लेंगे। तो आप तो लेट्यूस लें या फिर आ, मैंने ये cabbage की लीव्स ली हैं। तो अपने हिसाब से आप जितना सॉफ्ट लीव्स चाहिए अंदर वाली लीव्स या फिर बाहर वाली लीव्स यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैंने धुल करके साफ़ करके रखा हुआ है। और चलिए बाकी ingredients देख लेते हैं। तो हम इसमें टिक्की बनाएँगे वेजिटेबल्स की और डालेंगे paneer के स्लाइसेस। तो मैंने दो स्लाइसेस लिए हैं, अगर आपको पसंद हो तो एक बर्गर पे दो स्लाइसेस मतलब कि दो टिक्कियाँ बना रहे हो तो चार स्लाइसेस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो बर्गर में जाता है वो लिया है हमने, ये खीरा है, कुकुम्बर है। तो कुकुम्बर को तो हम ऐसे ही यूज़ करेंगे, बाकी जो टमाटर है, capsicum है, प्याज है, उसको थोड़ा सा हल्का सौटे करेंगे। vegetable की टिक्की हम बनाएँगे सब्जियों की, तो बाइंडिंग के लिए हम आलू डालेंगे। तो मैंने उबले आलू लिए हुए हैं, तो उसमें मिक्स करेंगे नमक है, लाल मिर्च है, जीरा है, garam masala है, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर ना हो तो नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। उबले आलू को मसाले के साथ मैश कर देंगे। और सब्जियों में अपने मनपसंद सब्जियां ले सकते हैं। मैंने लिया है capsicum लिया है, प्याज लिया है, खूब सारी धनिया पत्ती ली है। आप चाहें तो गाजर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और इन सबको बढ़िया से मिक्स करके हम इसकी टिक्की बना लेंगे। और थोड़ा सा Oil डालेंगे इसमें, जिससे कि हम टिक्की जब सेकेंगे जल्दी फ्राई हो जाएंगे। तो मैंने उतने में तीन टिक्कियाँ बनाई हैं, क्योंकि आलू हमने ज़्यादा नहीं डाला है और चूँकि इसमें हमने सब्जियां भी डाली हैं तो इसलिए इसको केयरफुली हमें फ्राई करना होगा। और ये सब्जियां हैं, इनको भी फ्राई करेंगे, हल्का सा सौटे करेंगे, फिर इस्तेमाल करेंगे। तो एक पैन ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे butter या Oil, जो भी डालना है वो डालेंगे। और थोड़ा ये गर्म हो जाए, फिर हम जो स्लाइसेस काट के रखे हैं कुकुम्बर या खीरे को छोड़ करके बाकी थोड़ा सा बस हल्का सा सौटे कर लेंगे, आधा एक मिनट दोनों साइड से। पसंद के अनुसार इसको आप मुलायम कर सकते हैं। तो capsicum हमारा सौटे हो गया है, उसको निकाल लेंगे। और थोड़ा सा Oil और डाल रही हूँ मैं। और इसी तरह टमाटर और प्याज भी सब सौटे कर लेंगे। तो ये प्याज डाल दिया है और पैन बड़ा है, इसमें टमाटर भी ऐड कर देंगे। खीरे को सौटे नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना, बस थोड़ा सा हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। आप चाहें तो कच्चा भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो ये हमारा सौटे हो गया, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए फिर मैं निकाल ले रही हूँ। टमाटर और प्याज मैंने निकाल लिया है। तो अब इसमें मैं paneer के स्लाइसेस डाल रही हूँ। तो मैंने दो ही स्लाइस लिए हैं। और इनमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी रेड चिली डाल करके थोड़ा सा हल्का सा स्पाइसी बना रही हूँ। तो दोनों तरफ़ से टिक्कियों को हम हल्का सा स्पॉट आने तक फ्राई कर लेंगे, जिससे कच्चापन भी निकल जाए। और दोनों तरफ़ ही हम नमक और लाल मिर्च ऐड करके फिर इसको फ्राई करेंगे। और दो ग्रीन चिली चटपटा बनाने के लिए और डेकोरेशन के लिए मैंने दो हरी मिर्चें ली हैं स्लाइस करके, उसको भी थोड़ा फ्राई कर ले रही हूँ। एक तरफ़ हो गया है paneer, अब दूसरी तरफ़ भी इसको फ्राई कर लेंगे। और मैं इतना ही बस सेक रही हूँ, आप चाहें तो इसको और भी ज़्यादा सेक सकते हैं। तो चलिए हमारी सारी सब्ज़ियाँ सिक गई हैं, तो अब हम टिक्की डाल देंगे इसमें लास्ट में और इसको केयरफुली हम उलट पुलट करके फ्राई करेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा क्रिस्पी पसंद करते हैं तो आपको थोड़ा सा Oil और डाल लिए और थोड़ा सा इसमें ब्रेड क्रम्स भी मिक्सचर में ऐड कर सकते हैं, जिससे कि वो टिक्कियाँ क्रिस्पी ज़्यादा होंगी। तो टिक्कियाँ भी हमारी सिक गई हैं। अब चलिए असेंबली कर लेते हैं। तो मैंने एक सॉफ्ट वाली cabbage लीफ ली है, पात गोभी की पत्ते लिया है। तो इसमें अगर आप Mayonaisse पसंद करते हो तो सबसे पहले Mayonaisse ऐड कर सकते हैं। मैं Mayonaisse नहीं ऐड ले रही हूँ, green chutney डाल रही हूँ। और green chutney के ऊपर डाला है थोड़ा सा red and hot tomato sauce. और अब इसके ऊपर डालेंगे टिक्की और फिर इसके ऊपर डालेंगे जो हमने फ्राई करके रखी थी सब्जियाँ। तो इसका कोई सीक्वेंस नहीं है, अपने पसंद के अनुसार आप सीक्वेंस अरेंज कर सकते हैं। और जो सब्जियाँ चाहें तो आप एक्सक्लूड भी कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। तो सारा हम अरेंज कर देंगे। और फिर उसके ऊपर paneer की स्लाइस, अगर आप दो paneer की स्लाइस यूज़ करते हैं तो एक स्लाइस चटनी के ऊपर रखें और एक स्लाइस अब रखें। और थोड़ा सा मैं इस पर herbs ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हैं। मैं ग्रीन चिली के बजाय थोड़ी चटनी और ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा hot and sweet chilli sauce थोड़ा सा और, और लास्ट में थोड़े से ऑनियंस से गार्निश कर रही हूँ।
तो लीजिए हमारी एक बर्गर तैयार हो गई है तो हम दूसरा बर्गर भी तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा। और दूसरे लीव्स लेकर के मैंने दूसरा भी हमने तैयार कर लिया है। दूसरे के लिए मैंने थोड़ा डार्क पत्ता लिया हुआ है। Thank you for watching friends.